बात जब सेफ्टी की आती है तो india के अंदर सबसे पहले सबसे सेफेस्ट हैचबैक जिसका नाम है tata tiago. Global NCAP में इसने फोर स्टार सेटिंग रेटिंग की है और इसी के साथ ये india की सबसे मिड रेंज के अंदर सबसे सेफेस्ट हैचबैक बन जाती है। और ये है हमारे पास एक्स टी वेरिएंट जो है i-CNG के अंदर। तो खमा गणी देर सज्जनों, मेरा नाम है श्याम चौहान और आप देख रहे हैं s.k. car world। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, सबसे पहले हम बात करते हैं डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन लैंग्वेज ऐसा है कि जैसे जो Tata Tiago XZ plus variant आ रहा आता है उसके अंदर हमें मिलती है अलॉयज, इसके अंदर अलॉयज नहीं होती, स्टील वेरिएंट स्टील व्हील ही मिलते हैं। और ये है इसकी कुछ ग्लोसी के अंदर रेडिएट ग्रिल, और ये है इसकी वेंट्स जो इससे हवा अंदर जाती है और हमारा इंजन ठंडा रहता है। ये यहाँ पर देख रहे हैं ना, इसके अंदर ये है एसी, यह है Tata का बड़ा सा लोगो। और साइड प्रोफाइल की बात करते हैं तो साइड प्रोफाइल के अंदर क्या है कि ये है इसके टायर, स्टील रिम आ, मिलती है हमें, अलॉयज़ नहीं मिलते क्योंकि एक्स टी वेरिएंट है, एक्स जेड वेरिएंट के साथ हमें अलॉयज़ मिलते हैं। यह है इसके ओ आर बी एम जो कि है मैट फिनिश के साथ। इसके अंदर आपको कोई इंडिकेटर नहीं मिलता, इंडिकेटर आपको यहाँ फेंडर पे मिलता है क्योंकि इंडिकेटर टॉप मॉडल में आपको ओ आर बी एम पे मिलेगा। इसके बाद हम बात करते हैं इसके बैक की। तो बैक का ये देखो, बैक के अंदर हम बात करते हैं, यहाँ पे मिलती है हमें i-CNG की इंजन। i-CNG का मतलब है इंटेलिजेंट सी एन जी। अब वो कितने इंटेलिजेंट है वो तो हम बाद में देखेंगे। और यहाँ पे मिलता है देखो वोकल फॉर लोकल का लोगो, सी एन जी का लोगो, हाई स्टॉप लैंप, और ये इसके डिज़ाइन है जो कि Tata की काफ़ी गाड़ी में आता है, जिस जो कि स्पॉइलर जैसा है। और ये है इसका बूट, और यहाँ पे बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है tiago, ये है Tata का लोगो। यहाँ पे चाबी लग जाती है और यहाँ पे टॉप मॉडल में कैमरा था लेकिन यहाँ पे नहीं है। फिर है यहाँ पर दो पार्किंग सेंसर है, और ये है इसका बैक बम्पर जिसमें आपको कोई भी रियर फॉग लैंप देखने को नहीं मिलता है। बूट स्पेस की बात की जाए तो हमें मिलेगा इसका बूट स्पेस दो सौ बयालीस लीटर का, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ अभी, आ, जो कि चाबी से खुलता है। दो तीन दो तरीके हैं, एक तो चाबी से खुलता है, दूसरा अंदर से खोलना पड़ता है। ये इसकी चाबी है जो कि मैनुअल है, नॉर्मल की है क्योंकि ये बेस मॉडल है, एक्स टी वेरिएंट है। ये देखो ये खुल गई। और ये इसका सी एन जी किट। अब सी एन जी लगने के बाद इसमें बूट स्पेस तो आ, ना के बराबर ही है। अब ये टायर पता नहीं कैसे निकालेंगे इसके अंदर से, मुझे नहीं पता, क्योंकि ये बहुत अंदर है। ये इसका स्टेपनी टायर है जो कि एक इंच छोटा मिलता है। ये पार्सल ट्रे है और ये इसके अंदर हाइड्रो हाइड्रोलिक्स मिलते हैं जो कि बहुत ही अच्छे हैं, जिससे अपने आप ही ऊपर हो जाता है। इसको बंद करने के लिए यहाँ पर जगह दी गई है जो कि काफ़ी अच्छा है, पूरी तरीक़ा से वेक पैक है और ये सॉफ्ट है, हार्ड टच नहीं है। चलिए इसको करते हैं बंद। और अब हम बात करते हैं इसके रियर सीटिंग की। ये मैट ब्लैक में आपको डोर हैंडल मिलते हैं। और इसके देखो गेट की बात की जाए बैक गेट की, तो ये देखो मैं आपको बताता हूँ, ये भी हार्ड प्लास्टिक है, ये भी हार्ड प्लास्टिक है। और यहाँ पर आपको एक लीटर की बोतल धरने की स्पेस मिलता है। ये आपको पावर विंडो का बटन मिलता है। हाँ, बेस मॉडल है, लेकिन आपको क्या है इसमें सभी पावर विंडो मिलती है। ये स्पीकर और ये ट्विटर सॉरी ये स्पीकर यहाँ पे आपको मिलता है जो कि हारमन जेबिल से लिया गया है। जेबिल का साउंड सिस्टम है। और ये इसकी सीट है जो कि इसका थाई स्पॉट हम देख लेते हैं। काफ़ी अच्छा थाई स्पॉट मिलता है। बैठ कर मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि नी रूम है, काफ़ी अच्छा है, लेग रूम भी काफ़ी अच्छा है। और अगर हेड रूम की बात की जाए तो वो भी काफ़ी अच्छा है। और तीन लोगों के बैठने की बात की जाए तो आ, दो बड़े और एक बच्चा यहाँ पर बैठ सकता है। यहाँ पर काफ़ी बड़ा हम्प भी है। आर्म रेस्ट इसके अंदर नहीं आता है। पावर विंडो उधर है, पावर विंडो इधर है। गेट की ओपनिंग की बात की जाए तो नाइन्टी डिग्री तो नहीं अल्ट्रोज की जैसे, लेकिन काफ़ी अच्छी इसकी ओपनिंग है गेट की, जिससे आपको बैठने और उतरने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। आगे चलते हैं, ये इसका डैशबोर्ड है जो कि कुछ ऐसा दिखता है। आगे चलते हैं, कुछ बातें आगे करते हैं। सॉरी, ये है ग्रे पैनल जो कि यहाँ पर दिया गया है, इधर भी ग्रे पैनल है। और आगे चलते हैं, आगे की बात करते हैं। ये है इसका ड्राइवर डोर जो कि इतना ओपन होता है और काफ़ी वाइड ओपनिंग है। दूसरी बात ये है, देखो ये इसके चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं और और ओ आर वी एम है जो कि आपको मैनुअली एडजस्ट करने पड़ेंगे अंदर से, ना आपको कोई इसके लिए कोई फिजिकल की नहीं मिल, बटन नहीं मिलता, सॉरी। और ये है चाइल्ड लॉक, यह है चारों पावर विंडो बटन, और ये है वन टच डाउन और नहीं मिलता ये, ठीक है। बात करते हैं इसके अंदर बैठते हैं, इसका ड्राइवर सीट का थाई स्पॉट देखते हैं पहले हम, ये देखिए, ठीक है, अच्छा है, बैठ कर देखते हैं इसके अंदर।
एक बार ना अपना इसके गाड़ी का जो है थर्ड सुनिए, इसके डोर का थर्ड देखिए। यही होता है भाई फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ जो मिलती है ना, उसका यही होता है। चलिए हम इसे पहले चाबी लगा लेते हैं, उसके बाद इसे देखते हैं। चाबी लगाने के लिए आपको जगह यहाँ पर मिलेगी और ये इल्यूमिनेटेड नहीं है, यानी कि ये आपको रात में थोड़ी सी हो सकता है दिक्कत हो। चाबी लगा लेते हैं, ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो कुछ ऐसा आपको दिखेगा। फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। ये इसका है हार्मन पावर्ड म्यूजिक सिस्टम, दो स्पीकर और दो सॉरी चार स्पीकर चार ट्विटर का इसमें आपको साउंड सिस्टम मिलता है। ये इसका फाइव स्टीर का गियर बॉक्स है और ये आपको सीएनजी में सीएनजी का बटन ये देखिए यहाँ पे मिल जाता है। दूसरी बात ये क्या है कि देखो इस, इसका जो गाड़ी का क्या है कि और गाड़ियों को आपको पेट्रोल पे पहले स्टार्ट करना पड़ता है, इस गाड़ी को आपको सीएनजी पे ही स्टार्ट हो जाएगी ये, जिसकी वजह से इसका पावर आउटपुट बहुत ही बढ़िया हो जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऑब्वियसली हार्ड प्लास्टिक है और जो ना मतलब इंडियंस कंपनी का देखिए, अब इंडियन कंपनी इंडियंस के बारे में कितना सोचती है, यहाँ पर देखिए अब प्रॉपर जगह दी गई है कि आप अपने मतलब किसी भी जो आप अपने इष्ट को मानते हो, अपने किसी भी भगवान को या मानते हो, उनकी आप यहाँ पे प्रतिमा लगा सकते हो। इसके अलावा ये आपको मिलते हैं रियर सॉरी फ्रंट डिफोगर और डैशबोर्ड काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रीमियम है। आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलता है। ये इसका है हैंड ब्रेक, ये इसका हैंड ब्रेक है जो कि हम लगा ही देते हैं। यहाँ पर आपको कुछ स्पेस मिल जाता है और ये आपको एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है और ये यूएसबी टाइप मिल जाता है और ये ऑक्स का पोर्ट मिल जाता है, ठीक है। दो ग्लव बॉक्स मिलते हैं और आ, कुछ स्टोरेज स्पेस यहाँ पे मिलती है। और ये क्या है कि ना टॉप मॉडल में यहाँ पे ना आपको चार्जिंग सॉकेट दिया गया है जो कि यहाँ पे नहीं दिया गया है। डोर ट्रिम की बात की जाए तो आधे लीटर की बोतल यहाँ पर आ सकती है, बाकी कुछ डॉक्यूमेंट आ सकते हैं। इधर आप कुछ कॉइन्स वगैरह डाल सकते हैं। और ग्लव बॉक्स आपको और दिखा देता हूँ। ये इसका ग्लव बॉक्स है जो कि अच्छा है, आ, बहुत बड़ा तो नहीं है पर ये आपको अलग से यहाँ पे भी जगह दी गई है, यहाँ पे भी जगह दी गई है और ये कूल्ड भी नहीं है। ये देख रहे हो Tata की अलग ही है, ये कुछ ना कुछ आ, अपनी कलाकारी करते रहते हैं। आपको दिख रहे हैं एनिमे एलिफेंट्स। यह है इसका 1200 सीसी Reventón three cylinder petrol engine.
तो बस इतना ही था इस वीडियो में। मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए आपको क्या चीज़ इसमें बेहतर लगी, क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या चीज़ नहीं लगी। और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए, कर दीजिए, उसका जवाब आपको मैं जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। नमस्कार दोस्तों।